सोमवती अमावस्या पर हजारों श्रद्धालुओं ने बृजघाट व तिगरी गंगाधाम में लगाई आस्था की डुबकी। भोर की पहली किरण के साथ ही श्रद्धालुओं ने गंगा स्नान किया और अपने परिवार और समाज के लिए सुख, शांति और समृद्धि की कामना की। इस अवसर पर अमरोहा, मुरादाबाद, मेरठ, गाजियाबाद, हापुड़, संभल, दिल्ली जैसे दूर स्थानों से भी लोग आए और गंगा तट पर स्नान किया। श्रद्धालुओं ने सूर्य को अर्घ्य देकर और मंदिरों में पूजा अर्चना करके जरूरतमंदों को भी दान दिया। सुरक्षा के मामले में पुलिस बल ने सुरक्षा को ध्यान में रखा और इस समारोह के शांतिपूर्ण गुजरने के लिए उपायों को लागू किया। गंगू रामसे के निधन से भारतीय सिनेमा की एक महत्वपूर्ण अध्याय का समापन हो गया। उन्होंने भारतीय फिल्म उद्योग में अपनी अनूठी पहचान बनाई और हॉरर जानर में अपनी विशेष प्रतिभा से चमकाया था। पुरानी हवेली और तहखाना जैसी उनकी फिल्में आज भी लोगों के दिलों में बसी हैं। गंगू रामसे का निधन फिल्म उद्योग के लिए एक बड़ी क्षति है। उनके संवाद के अंदर छिपी कल्पना और फिल्मों की रोमांचक कहानियां लोगों को हमेशा याद रहेंगी। रामसे ब्रदर्स के साथ काम करते समय गंगू रामसे ने भारतीय सिनेमा को नए रूप में पेश किया। उनके द्वारा निर्देशित और फिल्माई गई फिल्में अपनी अनूठी शैली और समृद्ध कहानियों के लिए प्रसिद्ध रहीं। गंगू रामसे के अलावा वे अपने संवादकीय कौशल में भी प्रसिद्ध थे। उन्होंने कई टेलीविजन शो में भी अपना योगदान दिया, जिसमें दीजी हॉरर शो और नागिन शामिल हैं। उनकी प्रसिद्ध फिल्में तो हैं, लेकिन वे अपनी क्रिएटिव उपलब्धियों के लिए भी जाने जाते हैं। गंगू रामसे ने भारतीय सिनेमा को नई दिशा दी और उसे एक अलग मंच पर ले जाने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। उनकी यादें और उनके योगदान को सदैव याद किया जाएगा। लखनऊ सुपर जायंट्स ने गुजरात टाइटंस को 33 रनों से हराकर IPL 2024 के 21वें मुकाबले में एक शानदार जीत दर्ज की। इस मुकाबले में लखनऊ के यश ठाकुर ने पाँच विकेट और कृणाल पांड्या ने तीन विकेटों को अपने नाम किया। लखनऊ के कप्तान केएल राहुल ने टॉस जीतकर पहले बल्लेबाजी का फैसला किया और उनकी टीम ने एक रन बनाए, मार्कस स्टोइनिस के अट्ठावन रन की पारी के दम पर। जवाब में गुजरात की शुरुआत अच्छी रही, लेकिन उनकी बल्लेबाजी ताश के पत्तों की तरह बिखर गई और वे 130 रन पर हार गए। इस जीत के साथ लखनऊ सुपर जायंट्स अंक तालिका में तीसरे स्थान पर पहुंच गई हैं, जबकि गुजरात टाइटंस चार अंकों के साथ सातवें स्थान पर हैं। आज होगा साल का पहला सूर्य ग्रहण। यह सूर्य ग्रहण अत्यंत रोमांचक है, क्योंकि यह 50 वर्षों के बाद हो रहा है और इसका दौरान सूर्य की पूरी रोशनी छुप जाएगी। लेकिन ध्यान देने वाली बात यह है कि यह ग्रहण भारत में देखा नहीं जा सकेगा, लेकिन कनाडा, पश्चिमी यूरोप, उत्तरी अमेरिका, दक्षिणी America, Atlantic, Arctic, Mexico, Ireland और इंग्लैंड के कुछ हिस्सों में इसे देखा जा सकेगा।
इस दिन को भारत में सूतक का समय नहीं होगा, लेकिन यह अवसर बहुत ही महत्वपूर्ण है और लोगों को सुरक्षित रहने के लिए सावधान रहने की सलाह दी जा रही है। इस सूर्य ग्रहण का अनुभव करने के लिए लोग उत्साहित हैं और वे इस अद्भुत प्राकृतिक घटना को देखने के लिए तैयार हैं। मुंबई इंडियंस और दिल्ली कैपिटल्स के बीच IPL 2024 के मैच में रोहित शर्मा ने एक बार फिर धमाका किया। पहले बल्लेबाजी मिलने पर रोहित ने खेल को काफी आकर्षक पारी खेली। रोहित ने पहले ओवर में ईशांत शर्मा से लेकर झाई रिचर्डसन तक के खिलाड़ियों को अपने अंदाज में पिटाई की, लेकिन अक्षर पटेल ने उन्हें अंततः पवेलियन भेज दिया। रोहित ने 27 गेंदों में उनचास रन की पारी खेली, जिसमें छह चौके और तीन छक्के शामिल थे। इससे पहले वह विराट कोहली के रिकॉर्ड को तोड़ने के लिए सिर्फ एक रन से ही दूर थे। रोहित शर्मा ने दिल्ली के खिलाफ 1000 रन पूरे किए, जो उन्हें विराट कोहली के बाद दूसरे स्थान पर ले आया। उन्होंने झाई रिचर्डसन के ओवर में दो लगातार सिक्स लगाकर इस उपलब्धि को हासिल किया। इस मैच से पहले रोहित को सिर्फ चौवन रनों की जरूरत थी, लेकिन उन्होंने अपने बल्लेबाजी से यह साबित कर दिया कि वह किसी भी समय में खेल को अपने वश में कर सकते हैं। प्रमुख IT company Wipro ने शनिवार को अपने मुख्य कार्यकारी अधिकारी थियरी डेलापोर्ट का इस्तीफा स्वीकार किया। डेलापोर्ट ने इस्तीफा देने का कारण अपने काम के बाहर अपने प्रेमों को पूरा करने की इच्छा जताई। उनकी जगह पर श्रीनी पल्लिया, एक अमेरिकी नेता और Vipro के अमेरिकी संचालन के प्रमुख को नियुक्त किया गया है। डेलापोर्ट के नेतृत्व में किए गए सकारात्मक बदलावों के लिए Vipro के चेयरमैन रिशद प्रेमजी ने आभार व्यक्त किया। डेलापोर्ट ने Vipro को भविष्य के लिए बेहतर ढंग से तैयार किया है। पल्लिया, जो तीन दशकों से अधिक समय तक Vipro में काम कर चुके हैं, पल्लिया के नेतृत्व में Vipro ने अपने क्षेत्र में अच्छी बढ़त हासिल की। रिशाद प्रेमजी ने पल्लिया की क्षमता पर विश्वास व्यक्त किया है कि वह Vipro को इस महत्वपूर्ण क्षण पर नेतृत्व कर सकते हैं। वह एक अच्छे नेता है और Vipro की निरंतर वृद्धि के लिए उत्साहित हैं। Vipro की आगे की वृद्धि और लाभकारिता में अब पल्लिया का योगदान महत्वपूर्ण होगा। मालदीव की राजनेता मरियम शिउना को एक सोशल मीडिया पोस्ट के विवाद में फंसने का सामना करना पड़ा है। पोस्ट में एक विपक्षी पार्टी का पोस्टर था जिसमें भारतीय राष्ट्रीय ध्वज की संकेतिक चक्र की चित्रण था। यह पोस्ट कई लोगों के द्वारा देखा गया और इस पर विवाद उत्पन्न हो गया। इसके बाद शिउना ने पोस्ट को हटा दिया और माफी मांगी। इस पर शिउना ने कहा, मेरे अपनी हाल की पोस्ट के कारण किसी को भ्रांति या अपमान महसूस हुआ है तो उसके लिए मैं खेद व्यक्त करती हूँ। मुझे यह देखकर खेद है कि मेरे जवाब में मालदीवी विपक्षी पार्टी के चित्र में भारतीय ध्वज के साथ अशोक चक्र की तुलना की गई। वे आगे बोली, मालदीव भारत के साथ हमारे संबंध और सम्मान को महत्व देता है। आगे चलकर मैं जांच करती रहूंगी कि मैं किसी भी ऐसी गलती को रोक सकूं।
यह घटना उस समय के बाद आई जब उन्होंने सोशल मीडिया पर भारतीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को उपहास किया था। इसके बाद मालदीव की विदेश मंत्रालय ने उन्हें निलंबित किया, क्योंकि ऐसी टिप्पणियाँ सरकार की दृष्टि को प्रतिनिधित्व नहीं करती हैं।